जेल लिन अंदर, मैं आशा ताते थरवलोर से, आज मैं आपको कॉक्रोज बगाने की दवाई सिका रही हूं, इसके लिए मैं चाहिए, दो कप, दो स्पून बॉरिंद पॉर्डर, जो हम चावल में यूज़ करते हैं, वे, और एक टी स्पून मैदा, पाव स्पून शुगर, तीनों को अच्छे से मिला लिजिए, इसका हमें डव बनाएगे, इसके लिए हमें चाहिए दूद, थोड़ा थोड़ा दूद आरेके, इसका एक टाइट डव बना लेजिए इस तरह एक टाइट डव बना लेजिए फिर इसके छोटा-छोटा बॉल्स लेके ऐसे हतेली पे रोल करके उसको सुकाना है ऐसे छोटे-छोटे बॉल्स जैसे हम कैमफर बॉल्स करते हैं उस तरफ उसी तरह इसको हम पंदरा दिन एक हफ़ते से लेकर दस दिन लगेगा इसको सुपने के लिए इस बॉल्स को आप हफ़ते से लेकर दस दिन तक उसको सुखाने के लिए रखते इसमें दूप में नहीं सुखाना कोई शेडी प्लेस में सुखा दान सुखा देना जैसे आजमारी के उपर अगर रख देना तो आपने आप वह सूख जाएगा घरमी में अगर आपके सिंग के नीचे ज्यादा कॉक्रोज है तो इसी मिश्रन को आप लिक्विड करके एक पेंट ब्रश से उस वाल को पेंट कर दीजेगा तो आपको कॉक्रोज से चुटकारा जल्दी आप कॉक्रोज से जल्दी चुटकारा पालेंगे ठीक है